मैं आप लोगों को बताऊंगा insulation के बारे में। किसी भी एसी में, चिलर सिस्टम में या hvac system में या split ac में, किसी भी एसी में insulation क्यों लगाया जाता है और कैसे लगाया जाता है और उसका प्रॉपर तरीका क्या है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और क्या-क्या नुकसान है, तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर दें। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे इस एसी में ये देखिए ये insulation लगा हुआ है, इसके ऊपर ये पोस्टर लगा हुआ है, डक्ट क्लॉथ भी लगा हुआ है और पोस्टर भी लगा हुआ है। और इसके लगाने के क्या फ़ायदे हैं, ये सारे एसीओ में लगा हुआ है, देखिए अंदर से आ रहा है। और यहाँ पे जितने भी split ac insulation हुए हैं इन सब पे लगा हुआ है। आपको मैं दिखाता हूँ उधर कि हम कैसे लगाते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, split ac हो, window AC हो या फिर चिलर हो या chilled water line हो या fcu हो, बहुत सारी hvac system में, chiller system में हमारा insulation यूज़ होता है। किसी में ग्लास वूल टाइप होता है, किसी में फोम टाइप होता है, हर तरह का insulation होता है और हर तरह की मशीनों में यूज़ किया जाता है। तो इसका आखिर क्या पर्पज़ है? तो पर्पज़ ये है कि हमारे जो मशीन है, जो हमारा चिलर सिस्टम है, जो हमारा रेफ्रिजरेशन सिस्टम है या hvac system है, उसकी एफिशिएंसी बढ़ाना और कूलिंग को अच्छा रखना। क्यों? अगर आप insulation नहीं लगाएंगे तो उसका जो एफिशिएंसी होगा हमारे एसी का, air conditioner का, वो एफिशिएंसी उसकी कम हो जाएगी और कूलिंग अच्छी नहीं करेगा। इसी तरह से चिलर में अगर आप chilled water line की बात करेंगे तो बहुत सारे chilled water line में, fcu में और हमारा जो चिलर सिस्टम है उसके अंदर ग्लास वूल टाइप insulation किया जाता है, ताकि वो जो एम्बिएंट temperature है बाहरी अगर है तो उसका हीट ऑब्जर्व ना करे या उसमें से जो ह्यूमिडिटी है वो बाहर ना आए। मतलब उसके अंदर जो मॉइस्चर, किसी भी गिलास में अगर आप आइस वाला पानी, ठंडा पानी रखेंगे तो बाहर मॉइस्चर छोड़ता है, तो इस तरीके से वाटर लीकेज की भी प्रॉब्लम आती है, तो उससे भी छुटकारा मिलेगा और हीट ऑब्जर्व भी नहीं करेगा। क्योंकि जब एक ठंडी चीज़ रखेंगे बाहर से उसमें थोड़ा गर्म लगेगा तो उसके अंदर मॉइस्चर आता है, मॉइस्चर आके बाद में सीलिंग में भी लीक हो सकता है और कहीं पे भी इसकी वाटर लीकिंग की प्रॉब्लम आ सकती है और कूलिंग आपका इफेक्ट कम होगा कूलिंग का। तो इस तरीके से हम लोगों को insulation करना बहुत ज़रूरी है, किसी फोम टाइप insulation हो या ग्लास वूल टाइप insulation हो, ताकि उसका जो बाहर का हीट है वो ऑब्जर्व ना हो सके chilled water line में या गैस, ठंडे गैस के लाइन में। तो ये आप लोग जो देख रहे हैं ये insulation है, ये कॉपर pipe है। फॉर एग्जांपल आप लोगों को बता देता हूँ, यहाँ देखें ये कॉपर pipe है, यहाँ पे ये देखिए ये split ac के लिए है, कैसेट ac के लिए, लेकिन किसी भी एसी में इसी तरह का ये फोम insulation इसमें यूज़ किया गया है। बाद में इसके ऊपर टेप लगाया गया है और उसके बाद इसके ऊपर ये पोस्टर लगाया गया है और डक्ट का क्लॉथ लगाया गया है। ये क्लॉथ इसलिए लगाया गया है ताकि ये टेप जो धूप से ख़राब होता है वो ख़राब नहीं होगा और कभी भी ये अच्छा भी लगेगा। हम इसको, हम लोग इसको हमेशा पोस्टर करके पेंट भी कर सकते हैं और ये सेफ रहेगा। और दूसरा ये है कि हीट ऑब्जर्व ये नहीं करेगा, जो हमारे एम्बिएंट temperature से हीट ऑब्जर्व करता है उससे कूलिंग पे इफेक्ट जो पड़ता है वो नहीं पड़ेगा। ये सारी हमको इससे फ़ायदा होने वाली है। लेकिन एक चीज़ और, इसमें अलग-अलग insulation किया हुआ है, आप लोग देख रहे हैं ये दो है, एक डिस्चार्ज लाइन है, एक liquid line का है और एक सक्शन लाइन का है, दोनों पे इस पे insulation किया हुआ है। जिस मशीन में जो एक्सपेंशन वाल्व है वो आउटडोर में होगा, उसके अंदर ये जो insulation है वो liquid line में भी लगाया जाता है और जिस मशीन में इंडोर में एक्सपेंशन वाल्व होगा उसमें liquid line में insulation नहीं भी लगाएंगे तो भी चलेगा। तो इस तरीके से क्योंकि वो, वो ऑलरेडी गर्म होता है, जो हमारा पाइप होता है वो गर्म होता है, तो कई सारी मशीनों में liquid line में insulation नहीं लगाया जाता है क्योंकि ऑलरेडी वो गर्म होता है और एक्सपेंशन वाल्व के बाद उसका कूलिंग इफेक्ट स्टार्ट होता है, इसलिए डायरेक्ट इंडोर में अगर एक्सपेंशन वाल्व लगा होता है तो कभी-कभी liquid line में insulation नहीं लगाया जाता है। इस तरीके से हम लोग किसी भी split ac में हम लोगों को लगाना चाहिए। और जिसका एक्सपेंशन वाल्व जो कैपिलरी टाइप एक्सपेंशन वाल्व है और भी बहुत सारे एसीओ में तरह तरह के आउटडोर में एक्सपेंशन वाल्व होते हैं, उसमें ये ज़रूरी लगाना चाहिए। liquid line में भी हमारा जो liquid line है, डिस्चार्ज लाइन भी कई लोग इसको बोलते हैं, लेकिन डिस्चार्ज लाइन कंप्रेसर का आउटपुट होता है, डिस्चार्ज वो कंडेंसर के बाद इसको liquid line बोला जाता है, तो उसमें लगाना चाहिए, जिसमें एक्सपेंशन वाला आउटडोर में उसमें लगाना चाहिए। तो इस तरीके से देखिए हम लोगों ने ये पाइपिंग किया है, ये टोटल 15 मीटर 50 फीट का पाइप है और ये थ्री फोर साइज़ है और थ्री एट साइज़ है क्योंकि ये थ्री टन की मशीन है। तो इसमें हम लोगों ने insulation लगाया है, दो insulation दोनों में liquid line में लगा के उसके बाद हमने टेपिंग की है, उसके बाद इसमें पोस्टर लगाया है। और जैसे हमने आपको अभी पहले दिखाया वीडियो में उधर आउटडोर पे, इस तरीके से बाद में फिर आउटडोर के साइड में भी पोस्टर हो जाएगा क्योंकि बैंड वगैरह करना है तो पोस्टर होने के बाद बैंड ईजिली नहीं होता है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर दें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो चलिए जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much for watching my video. Bye bye.